जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, पंचायत सहायक भर्ती से रिलेटेड हम हर एक लेटेस्ट अपडेट लगातार आपको दे रहे हैं। दोस्तों, आज की जो जानकारी है बहुत ही बड़ी पंचायत सहायक भर्ती से रिलेटेड है और इसमें बहुत सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। आखिर आपको किस तरीके से काम करने हैं, आपका मानदेय के चलते जो जो आपके मन में सवाल है वो भी आपको पूरा यहाँ पे क्लियर हो जाने वाला है। पंचायत भवन को लेकर जो जो आपके मन में सवाल है वो वो यहाँ पे पूरा क्लियर हो जाना है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और समझिए कि किस तरीके से आपके पास जो जो सवाल है उसके उत्तर इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, आपसे निवेदन करेंगे, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले और आप सही जानकारी से रूबरू हो सकें। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं इस वीडियो में आगे, देखते हैं क्या है कुछ खास और किस तरीके से पंचायत सहायक इस खबर को बहुत ही ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं। दोस्तों, इसका कारण ये है कि इसमें जानकारी के साथ-साथ बहुत सारी अपडेट है जो नए तरीके से पंचायत सहायकों को कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करती है। इसलिए पंचायत सहायकों के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आप यहाँ पे देख रहे हैं ग्राम पंचायतों द्वारा उनके निर्मित जीर्ण शीर्ण जर्जर जोखिमपूर्ण पंचायत भवनों, अन्य सार्वजनिक भवनों के ध्वस्तीकरण के संबंध में। अब क्या जानकारी है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है कुछ खास। महोदय, उपयुक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि प्रदेश के विभिन्न जनपदों द्वारा यह संज्ञान में लाया जा रहा है कि कतिपय ग्राम पंचायतों में निर्मित पंचायत भवन, अन्य सार्वजनिक भवन जीर्ण शीर्ण अथवा निष्प्रयोज्य है। ऐसे भवन जो ग्राम पंचायत द्वारा निर्मित हैं अथवा हस्तांतरित हैं का कार्यशील कार्यों के संपादन हेतु उपयोग करते समय किसी अतिप्रय घटना के घटित होने से जन धन के हानि की आशंका है। शासनादेश संख्या इतना दिनांक इतना द्वारा ग्राम पंचायतों में पंचायत भवन निर्माण कराते हुए ग्राम सचिवालय की स्थापना हेतु विस्तृत दिशा निर्देश निर्गत किए गए हैं। दूसरा, इस संबंध में मुझे यह कहने को निर्देश हुआ है कि ऐसे पंचायत भवन, सामुदायिक भवन जो जीर्ण शीर्ण हो चुके हैं उनके ध्वस्तीकरण हेतु निम्नानुसार कार्रवाई किया जाना है। जनपद के जिलाधिकारी द्वारा अधिशासी अभियंता लोक निर्माण विभाग की अध्यक्षता में एक तकनीकी समिति गठित की जाएगी। इस समिति में जिलाधिकारी द्वारा नामित एक सहायक अभियंता एवं एक जिला स्तरीय अधिकारी सदस्य होंगे। जिला पंचायत राज अधिकारी द्वारा उक्त समिति के समक्ष ग्राम पंचायतों में ध्वस्तीकरण हेतु प्रस्तावित पंचायत भवनों, सामुदायिक भवनों की सूची प्रस्तुत की जाएगी। उक्त भवनों की अनुमानित वास्तविक आयु का विनिश्चय उक्त समिति द्वारा किया जाएगा। आयु विनिश्चय के उपरांत समिति द्वारा उपलब्ध कराई गई आख्या के अनुसार ध्वस्तीकरण योग्य भवनों के संबंध में संबंधित जिला पंचायत राज अधिकारी द्वारा उनकी सूची समस्त विवरण सहित यथा भवन के निर्माण का वर्ष, भवन की लागत संबंधित सहायक विकास अधिकारी, पंचायत ग्राम प्रधान सचिव का नाम, पदनाम व मोबाइल नंबर आदि समिति को उपलब्ध कराया जाएगा। उपयुक्तानुसार गठित समिति द्वारा भवनों के संबंध में विस्तृत तकनीकी टिप्पणी एवं भवन का मूल्यांकन कर कंप्यूटेड वैल्यू तथा विस्तृत मूल्यांकन आख्या जिलाधिकारी के समक्ष प्रस्तुत की जाएगी। तदुपरांत निम्नानुसार कार्रवाई की जाएगी। ऐसे भवन जो अपनी आयु पूर्ण कर चुके हैं और जिनकी बुक वैल्यू व अभिलेखों के अभाव में बुक वैल्यू उपलब्ध न हो एवं कंप्यूटेड वैल्यू रुपया पाँच लाख तक के ध्वस्तीकरण के बारे में निर्णय संबंधित जिलाधिकारी द्वारा लिया जाएगा। दोस्तों नीचे मैं दिखा दूं जो कि लास्ट पेज है, ऐसे भवन में आपकी आयु पूर्ण कर चुके हैं और जिनकी बुक वैल्यू व अभिलेखों के अभाव में बुक वैल्यू उपलब्ध न हो एवं कंप्यूटेड वैल्यू पाँच लाख रुपए से अधिक किंतु दस लाख रुपए तक है कि ध्वस्तीकरण के बारे में निर्णय निर्देशक पंचायती राज उत्तर प्रदेश द्वारा लिया जाएगा। ऐसे भवन जिनकी आयु पूर्ण नहीं हुई है और जिनकी वैल्यू व जहां अभिलेखों के अभाव में बुक वैल्यू उपलब्ध न हो एवं कंप्यूटेड वैल्यू रुपया दस लाख तक है, ध्वस्तीकरण के बारे में निर्णय अपर मुख्य सचिव मुख्य सचिव पंचायती राज विभाग उत्तर प्रदेश शासन द्वारा लिया जाएगा। उपयुक्त में से उपयुक्त में से भवन किसी आयु पंद्रह से अधिक नहीं है और जिनमें निर्माण कार्य की गुणवत्ता संतोषजनक न होने के कारण अथवा किसी भी प्राकृतिक आपदा में क्षतिग्रस्त न होते हुए भी भवन में ध्वस्तीकरण का निर्णय लिया जाता है तो उस दशा में जिला पंचायत राज अधिकारी, दोषी प्रधान सचिव व ग्राम पंचायत एवं संबंधित अवसर अभियंता जिनके उक्त भवन की माप पुस्तिका बनाई गई है का उत्तरदायित्व निर्धारित करते हुए उनके विरुद्ध नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। ध्वस्तीकरण के पश्चात यदि ग्राम पंचायत द्वारा यह निर्णय लिया जाता है कि ग्राम पंचायत भवन के मलबे एवं अन्य सामग्री का पुनरुपयोग नहीं करेगी तो ग्राम पंचायत नियमानुसार वित्तीय नियमों का पालन करते हुए नीलामी कर सकती है। जहां ग्राम पंचायत यह निर्णय लेती है कि मलबे का पुनरुपयोग किया जाना है, ऐसी दशा में नीलामी इत्यादि की कार्रवाई नहीं की जाएगी। नीलामी के प्राप्त धनराशि निम्नानुसार संबंधित ग्राम पंचायत की ग्राम निधि खाता संख्या विविध जमा की जाएगी तथा उक्त धनराशि का उपयोग पंचायत भवन निर्माण, पुनर्निर्माण, विस्तृतीकरण के लिए किया जाएगा। कृपया उपरोक्त अनुसार कार्रवाई सुनिश्चित कराने का कष्ट करें। दोस्तों ये सीधा आदेश है मनोज कुमार सिंह जो है अपर मुख्य सचिव पंचायती राज विभाग के, उत्तर प्रदेश शासन के। तो ये सीधा यहाँ पे दोस्तों ये पत्र का यही कहना है कि अगर कहीं भी पंचायत भवन है या अन्य कोई भी सार्वजनिक भवन है, अगर वो जर्जर है तो उसको ध्वस्त किया जाए। अगर वो जर्जर है और कम ही समय में जर्जर हो गया है तो जो उसे बनाया है उस पर कार्रवाई हो। अगर बजट जो है पाँच लाख तक है तो जो निचले वर्ग के अधिकारी हैं वो इस पर निर्णय ले सकते हैं, लेकिन अगर पाँच से दस लाख का बजट है तो उससे वो ऊपर वाले अधिकारी लेंगे। तो दोस्तों ये है इसकी जानकारी, इसका मतलब ये है और ये जानकारी है। ऐसी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बन रहे हैं। हम आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट से लगातार रूबरू कराते रहेंगे। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली जानकारी के साथ अगले वीडियो में। जय हिंद।